चलिए ध्यान दीजिए आप बोड पे बोड पे ध्यान दीजिए बोड पे क्या है रेजिदेंशल स्टेटस हुएफ सबसे पहले सर हुएफ समझना होगा क्या होता है हुएफ क्या होता है एक फैमली मेंबर होता है मान लेते हैं फैमली मेंबर से मतलब क्या है सर एक कोई भी मान लो आप फार एक्जामपल कोई भी आपका एक घर है इस घर के अंदर अगर हम मान ले जो मेंबर है ये मेंबर एक ही काम में लगे हुए हैं और इस मेंबर जो एक का सुना है नाम जोइंट तो वही जोइंट फैंबली को ही हम क्या बोलते हैं हेच यू एफ के अंदर स्रिफ हिंदू पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस के अंदर आपको अगर इस हूएस का अगर आपको मेंबर बनना है ना तो शड़ते हैं कुछ या तो condition number one आपको अगर कोई female है तो यहां के किसी भी male से शादी करोगे मान लेते हैं इस H.U.F. का नाम है मैंने मान लिया इस H.U.F. का नाम है A.B.H.U.F. A.B.H.U.F. यह एक हमारा organization है मैंने simple सी बात करी मैंने इनको बता दिया है वीडियो लेग हो रही है आप internet चेक करिए मेरी तरफ से बिल्कुल ओके है मैं अभी doubt नहीं लूँआ मेरी तरफ से बिल्कुल ओके है एक बार आप application close करके चालू करिए बाकी बच्चों का भी वीडियो लेग हो रहा है तो बता दिजी आप और भी काफी सारे बच्चे हैं अगर कोई किसी बच्चे का smooth चल रहा है तो बता दिजी ताकि मैं आगे continue करूँ लेग हो रही है तो एक काम करते है कि मैं एक मिनट मैं चेक कर लेता हूँ अब ठीक है ठीक है चलो अब ठीक हो गया बच्चे कह रहे है चलिए तो मैं क्या कह रहा था मैं क्या कह रहा था ध्यान देना मैं क्या कह रहा था कि ये समझना मत ज़रूरी है हाँ जी मैं क्या कह रहा था समझ ये कि जो यह HUF है HUF का मतलब Joint Family हो गया Joint Family में मान लेते हैं A-B firm है अगर sir AB firm है तो AB firm के अंदर आप मान लो के इसके जो यह सारे है न यह जितने भी है इनको हम बोलते हैं Member इनको क्या बोलते हैं अगर कोई भी female इसके अंदर member participate करना चाहती है तो किसी भी male से यहाँ पर शादी करेगी तो automatically इसकी member बन जाएगी अगर किसी male की बात करें यहाँ पर बनना चाहता है तो उसके लिए उसको इसी family में born होना पड़ेगा तभी बन सकता है ठेक है अगर तीसरा condition अगर मान लेते हैं कोई बच्चा legally adopt कर लिया गया legally पूरे paper document के साथ तो भी इसका member वो बन सकता है मान लेते हैं कोई इसमें girls है उसकी शादी हो जाती है तो अगर कोई भी female है मान लेते हैं यह हमारी कोई भी female है अगर उसकी marriage हो जाती है तो ऐसे situation में वो इस हुएफ की member नहीं रहेगी हट जाएगी ठीक है अब मुद्दे की बात होती है जब सर यह हुएफ है ना तो इस हुएफ के अंदर एक वेक्ती बड़ा भी होगा जो इन सभी को control करके रखता है ठीक है इस हुएफ में एक ऐसा वेक्ती भी होता है जिसकी सब को जितने भी छोटे छोटे वेक्ती हैं इन सभी को इसकी बात माननी पड़ेगी यानि जिसे हम guardian बोलते है नौर्मली joint family में तो यह होगा हमारा एक वेक्ती अब इस वेक्ती को हम member का नाम ना देखे क्योंकि बड़ा वेक्ती है तो अलग से status देते हैं जिसको बोलते हैं करता करता यह हिंदी word English word जो भी word समझो इसे करता ही बोला जाएगा बिलकुल अगर आप English में भी theory लिखेंगे वहाँ पे करता ही ही लिखना है कुछ बच्चे सोच रहोंगे हिंदी word है करता अब सर मुद्दे की बात है हमें इस हुएफ एबी का residential status निकालने को बोला जाएगा वैसे practical question बहुत rare है पूछा जाए theoretical आता है कि हुएफ का residential status निकालने के लिए हमारे पास अभी तक residential अगर किसी का status हमने चेक किया है तो सर यहाँ पे दो बाते थी एक था हमारा यहाँ पे basic condition और एक था हमारा यहाँ पे additional condition यही था ना एक basic condition और एक additional condition सर basic condition के अंदर 182 दिन था और 60 दिन वाली बात कही गई है जो कि हमने देखा सर additional condition में भी दो बाते हैं एक है आपका टू टाइम रेजिडेंट और एक है साथ सो तीस रफली मैं बताते जा रहा हूँ आपने तो देखी रखा है तो हुएफ के लिए ये वाला जो है ना आपका हुएफ के लिए ये वाला कंडिशन जो है ये नहीं अपलाई होता हुएफ के लिए ये है ही नहीं हुएफ के लिए हम ये वाला तो देखते हैं लेकिन ये वाला नहीं देखेंगे तो सर इसके लिए क्या देखना है हम चेक करेंगे इसका बिजनस इसका बिजनस का कंट्रोल कहां से है हम ये चेक करेंगे यानि जो basic condition में 60 दिन और 160 क्योंकि कितने सारे मेंबर है देखो किस किसका देखेंगे है ना तो 60 दिन वाला जो बात था ना और 182 दिन वाला बात वो हम हुएफ के केस में नहीं चेक करेंगे तो हुएफ के केस में चेक करेंगे business का कि अगर business का कोई भी decision बिस्नस हो सकता है दो तरीके हो सकते हैं बिस्नस है हमारा इंडिया में लेकین ये control हो रहा है आउट साइड इंडिया मैं for example ले लेता हूं मैं example ले रहा हूं जैसा मान लेते हैं कि कुछDe ले-लो है तो इंडिया में लेखिन उसके सारे जैसे करनते कि नाइकि इसके अंदर को जो भी भार के ब्रेंड यहां पर जाओगे तो बोलोगे अभी कलेक्शन आया नहीं है या आप मुबाइल फोन ही ले लो ओपो का मुबाइल फोन ले लो पहले कहां लॉंच होता है बाहर फिर आता है कहां पर इंडिया में या दोनों साथ में ही करें अगर बाहर का जो इसका पेरेंट अब ह्यार्व DIDन गया है मतलब आपका बिज्नस वे इंडिया में आप डिस उन कहां ले रहें एंडिया से तो आप सब्तेसीन का मतलब है है पर डिसीजन का मतलब को हैicana मेज़ इसको बोल जाता है Business Setup in India बट Control outside India Setup तो इंडिया में है भीया लेकिन Control कहा से हो रहा है इसको बोला जाता है अगर सारे decision बहार से लिए जा रहे है इसको foreigner, foreigner बोलते हैं जैसे सारा तो हम इसे India के income ही नहीं मानेंगे उसके लिए इसका tax treatment अलग है हमें तो यह तै करना है कि यह HOF है या फिर नहीं है अगर एक भी decision भारत में लिया जा रहा है एक भी decision तो हम इसको बोलेंगे तुम बन गए R यानि तुम resident तो हो गए जैसे यहाँ पर क्या था सर 182 यह चेक करो लेकिन कोई भी फैसला भारत में लिया गया भारत के अंदर लिया गया तो क्या मान लेंगे तुम बन गए resident पहली condition अगर सारे के सारे फैसले भारत से बाहर लिये जा रहे हैं तो आप non resident हो गए ठीक है ना अगर सारे फैसले ही भारत में लिये जा रहे हैं सारे decisions in India में लिया जा रहा है तब तो आप resident ही हो अगर एक ले रहे हो तब भी भारत में resident बन जाओगे सारे इंडिया मिलोगे तब भी क्या माने जाओगे सारे बाहर होंगे तब non-resident होगे अगर आप बन जाते हो resident तो आपका check किया जाएगा additional condition तो sir additional condition इन सभी का check करेंगे नह सिर्फ additional condition करता का चेक किया जाएगा कि अगर करता additional condition दो बार resident हो जाता है और 730 दिन वाला condition complete कर देता है तो इसका status बन जाता है ROR अगर सिर्फ ये करता है और ये नहीं कर पाता तो NOR अगर ये ही नहीं करता तो NR तो यानि इसके status तो सर वही तीन है फ़रक कहां पर आया फरक आया सरफ और सरफ basic condition में फैसले के ऊपर अगर फैसला भारत के अंदर लिया जाता एक भी तो भेया तुम resident होगे अगला चेक करेंगे लेकिन अगला किसका check करना है करता का check करना है करता का क्या देखना है दो बार resident होना चाहिए 10 सालों में और 730 दिन पिछले अगर ये सब complete करता है तो उसे हम बोल देंगे भहिया आप resident, ordinary resident हो ये theory perspective से पूछा जाएगा हमारा वैसे सारा का सारा section जो है वो 6 के इर्द गूमता है तो ये हमारा 6B आ जाता है 6 2 के अंदर आ जाता है 6 1 में individual आ जाता है 6 2 के अंदर और वैसे भी मैंने कहा section पे आपको इतना focused मैं इसलिए कह रहा हूँ अगर कोई बच्चा section के साथ याद करता है बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर आप complete section के चकर में आप concept छोड़ते जा रहे हो तो दिकत है यानि दोनों चीजे complete हो या तो आपको concept clear हो तो हो सकता है तो किसी भी हूफ का residence कैसे determine होता आपको समझ मैं तो आपको basic condition की जगह पे क्या आ जाता है उसके decisions और additional condition बिल्कुल वैसा ही रहता है जैसे कि हमने individual में सीखा लेकिन additional condition किसका check होगा करता का होगा clear तो चलिए मैं इसको लिख देता हूँ कि हूफ का हम residential status निकालेंगे तो अगेन इसके उपर आपको practical देखने को मिलेगा नहीं क्योंकि exam में बहुत rare पूछा जाता है books market में आ गई आप books ले लो sir पहला point basic condition तो है नहीं business control business control इसके बाद additional condition ध्यान देने वाली बात है यहां पर दो बाते हो सकती है sir control business की बात करें तो दो बाते तीन बाते हैं basically ठीक है या तो फुल control होगा इंडिया से या होगा partly control इंडिया से या होगा not control या control from outside India फुली control from outside इंडिया देखिए तीन बाते हैं यह sir इन दोनों केसिस के अंदर वो क्या माना जाएगा बताओ इन दोनों केसिस के अंदर वो क्या माना जाएगा resident मैं R लिख रहा हूँ completely बाकि अगर ये वाला condition हुआ तो समझ मैं ही बात आपको जो मैंने समझाया बाते बस उसको मैं एक बार लिख दे रहा हूँ ताकि आपको exam time पे एक बार याद करने में easily हो बाकि आपको notes में भी मिल जाएगा additional हम जब भी check करेंगे तो additional conditions किसके लिए करेंगे for only करता स्रिफ ये check होगा सर करता के लिए सर करता के लिए जब आप check करोगे तो क्या check करोगे करता के लिए again दो चीजे है additional condition number one number one or additional condition number two number two एक additional condition number one एक additional condition number two सर additional condition number one क्या है additional condition number one है two time resident out of ten year या out of कह दो last ten year last कह रहा हूँ simple में preceding होता है वैसे last ten year सर यहां पे यहां पे seven thirty days in a last कितने साल seven year यह है जी हमारा additional प्रेशनल इस यह एचे एफ का रेजिदेंशल स्टेटस हो जाता है हमारा खतम practical question बहुत rare पूछे जाते हैं और अगर पूछे भी जाएंगे तो आप easily बता दोगे एक question है वैसे book में अभी देख लेंगे clear आपको वे देख बता है